नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस विशेष कार्यक्रम डॉक्टर स्पीक्स बातें कोरोना की में। मैं हूं अनुप्रिया। इंसान अगर सही तरीके से अपने ज़िंदगी के प्रति जागरूक हो जाए तो जीवन को जीना थोड़ा आसान हो जाता है। अगर हम इसे डिटेल में जानें तो ये कुछ इस तरीके से होगा कि हमारे ज़िंदगी में परेशानियां आती हैं, चुनौतियां आती हैं, इन्हें आनी भी चाहिए, तभी हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद होता है। लेकिन the most important thing is कि हम इन परेशानियों को किस तरीके से डील करते हैं, वो जो तरीका होता है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। आज हम ये सब बातें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से, जिस तरह से कहें तो कि कोरोना अपनी स्पीड बढ़ा रहा है, वहीं हम लोगों ने वैक्सीनेशन का जो जितने सेंटर्स हैं उसे बढ़ाए हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम कवर कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैक्सीन ले सकें। लेकिन वहीं पे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी लापरवाही कहिए या अपनी बेवकूफ़ी कहिए, उसकी वजह से वो वैक्सीन नहीं ले रहे हैं। उनके अंदर किस तरीके का डर है, किस तरीके का जो मिथ है वो लोगों में फैला हुआ है, उन्हें हम कैसे दूर करें, इन्हीं विषयों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शशि भूषण खलखो जी। तो डॉक्टर शशि जी, स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्ते।
जैसा मैंने कहा कि जिस तरीके से अभी हम लोग देख रहे हैं कि ओमिक्रॉन किस तरीके से बढ़ रहा है, लोग ज़्यादा से ज़्यादा संक्रमित हो रहे हैं, तो वहीं हम एक जागरूकता भी लोगों में फैला रहे हैं और लोग जागरूक भी हो रहे हैं। हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि लोग जागरूक नहीं हो रहे हैं, लेकिन वहीं कुछ प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो अभी भी जिनके मन में डर है, और ख़ासकर हम बच्चों की बात करें तो, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि 15 से 17 साल के बच्चों को वैक्सीनेशन उनका शुरू हो चुका है, लेकिन कुछ लोग अभी भी डर से अपने बच्चों को वैक्सीनेशन सेंटर पर नहीं लेकर आ रहे हैं। तो हम मूल वजह जानने की कोशिश करें कि क्या वजह है आखिर, तो क्या कहेंगे आप?
जैसे हम लोग सभी जानते हैं कि ओमिक्रॉन जब से आया है, संक्रमण इसका बहुत तेज़ी से हुआ है।
हम्म।
हमारे यहाँ रांची ज़िले में भी काफ़ी तेज़ी से संक्रमण हुआ था, जिसका कि रफ्तार अभी थोड़ा कम हो गया है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर बात है कि वैक्सीन का जहाँ तक बात है, वैक्सीन हम लोगों ने जब बड़ों का शुरू किया था तो इस समय पे अभी तक हम लोगों ने करीब रांची ज़िला में अस्सी से पचासी परसेंट के आसपास में हमने टीकाकरण बड़ों का कर लिया है।
जी।
जहाँ तक बच्चों की बात है, जो अभी इस महीने भी पिछले महीने शुरू हुआ था तीन जनवरी से, तो इसमें हम लोगों ने अभी तक तीस परसेंट बच्चों का लगभग पहला टीका हम लोग दे चुके हैं और कुछ उन लोगों का दूसरा टीका का भी अभी समय शुरू हो चुका है। लेकिन जैसे ही बच्चों का टीकाकरण शुरू हुआ, स्कूल सारे लॉकडाउन में बंद हो गए।
जी।
और प्राइवेट स्कूलों से जब हम लोगों ने कुछ प्रिंसिपल से बात की तो उनमें एक बात आया कि नहीं, जब तक वो पेरेंट्स उनको स्वीकृति नहीं देंगे तब तक हम लोग उनको नहीं दिला सकते हैं।
हम्म।
तो उस स्थिति को देखते हुए तीस परसेंट करीब बच्चों ने अभी तक वैक्सीन लिया है और अभी अब स्कूल खुल गया है। तो बहुत सारी चिंताएँ माता पिताओं को ज़रूर होती हैं कि वैक्सीन के बाद में कुछ बुखार हो जाए या कुछ हो जाए, या दूसरा है कि अब जैसे अब स्कूल सब फिर खुल रहे हैं तो मन में ये भी होगा कि अब सब कुछ खुल गया है तो शायद उतना आवश्यक नहीं है।
जी, जी।
लेकिन हम लोगों ने अभी जो ये लहर देखा है, इसमें हम लोगों ने देखा किस तरह से कितना स्पीड में बढ़े, रोगियों की संख्या बढ़ी है। और ये भी एक अच्छी बात है कि चूँकि हम लोगों ने बड़ों का टीकाकरण इतना कर लिया था कि शायद वो भी एक कारण होगा जिसके कारण से इस बार उतनी मौतें नहीं हुई हैं, या संक्रमण अगर हुआ भी है तो वो हल्का फुल्का रह के ही रह गया।
जी, बिल्कुल, बहुत सही कहा आपने। लेकिन जैसे आपने कहा कि स्कूल खुल रहे हैं, अब तो अ, सरकार का भी नियम आ चुका है कि इन इन प्रोटोकॉल्स के ज़रिए तहत स्कूल्स को खोला जा सकता है। लेकिन फिर भी जो गार्जियन है वो अपने बच्चे को एक तो भेजना नहीं चाहते हैं क्योंकि डर लाज़मी है कि वो डर होना ही है। लेकिन ये डर इतना है कि वो वैक्सीनेशन सेंटर पे लेके ही नहीं जा रहे हैं। तो अगर उन गार्जियंस को आप क्या कहेंगे ताकि वो लोग मोटिवेट हों, वो भी उनके मन में जो डर है, जो प्रश्न है, वो ख़त्म होकर वो वैक्सीनेशन सेंटर पे जाएं, अपने बच्चों को टीका करवाएं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित हो सकें।
बिल्कुल, इसमें डरने की कोई बात नहीं है। आपको सिर्फ सावधानी ये रखनी है कि आप कोविड का जो प्रोटोकॉल है उसका पालन करें, मतलब कि मास्क अवश्य पहनें, जो शारीरिक दूरी है दो मीटर की है उसको आप पालन करें और सैनिटाइज़र से हाथ धोते रहें। क्योंकि ये जानना ज़रूरी है कि संक्रमण कैसे होता है। अगर संक्रमण को हम जानते हैं तो हम आराम से उससे बच सकते हैं। संक्रमण किसी भी रोगी के छींकने, खांसने या उनके द्वारा जो छींकने खांसने से जो ड्रॉपलेट निकलता है उसके द्वारा फैलता है। तो वो पाँच से दस परसेंट है जो कि, या पंद्रह परसेंट है जो डायरेक्ट छींकने या खांसने से होता है। बाकी जो अस्सी पचासी परसेंट है वो लगभग होता है जब आपका हाथ कहीं संक्रमित हो गया किसी जगह पे और हाथ आपको बिना साफ किए आप अपने नाक, आँख या मुंह पे ले जाते हैं, तो ये संक्रमण का एक मुख्य कारण है। तो अगर हम लोग ये चीज़ देखें तो इतना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए अगर हम लोग टीकाकरण कराना अति आवश्यक है, क्योंकि ये आपको रोग से होने से बचाता है, रोग के होने से बचाता है। तो जब आप बीमार ही नहीं पड़ेंगे, अगर वैक्सीन आपने लिया है तो बीमार पड़ेंगे भी तो हल्का फुल्का अगर बीमारी रह के रह गया तो हम लोग इससे होने वाली मृत्यु से बहुत आसानी से लोगों को बहुत हद तक बचा सकते हैं।
जी, जैसे मैंने अ, बहुत सारे वैक्सीनेशन सेंटर्स पे देखा कि कुछ ऐसी चीज़ें जैसे कि टॉयज़ हो सकें या बुक्स हैं, कॉमिक्स बुक्स हैं, ये सब चीज़ अ, लगाई जा रही हैं वैक्सीनेशन सेंटर पे ताकि बच्चों को भी वहाँ आने में होता है ना कि आप क्योंकि एक इंजेक्शन के लिए उन्हें आधे घंटे एक घंटे वेट करना है, तो उन्हें कह सकते हैं कि अट्रैक्ट करने के लिए, उन्हें प्रभावित करने के लिए इस तरीके का इंतज़ाम किया गया है। तो हम अगर झारखंड की बात करें तो किस तरीके का इंतज़ाम वैक्सीनेशन सेंटर पे किया गया है ताकि बच्चे भी वहाँ आने में हिचकिचाएँ नहीं और गार्जियंस को भी लगे कि चलो ठीक है, अच्छा है, हर एक चीज़ का ख्याल रखा गया है। तो हम अपने राज्य की बात करें तो किस तरीके की तैयारियाँ हैं?
जैसे हम लोगों ने कोशिश किया है कि स्कूलों में ही इनका सेंटर अगर रखें, क्योंकि स्कूल बच्चों के लिए अपना जाना पहचाना जगह है जहाँ पे वो फ्रीली रह सकते हैं, उनमें डर नहीं रहता कि कहीं नई जगह पे हैं।
जी।
दूसरा, चूँकि जैसे मैंने कहा कि स्कूल बंद हो गए थे, तो हम लोगों ने कुछ बाहरी जगह भी रखे थे, आठ दस केंद्र ऐसे बना के रखे थे जहाँ पर कि जो लोग भी चाहें, जो स्कूल में नहीं जाते हैं या वो लोग के लिए भी। अब उन जगहों को ऐसे ही चुना गया था कि जहाँ पे सिर्फ पंद्रह से सत्रह साल के बच्चों का ही टीकाकरण किया जाए, ताकि भीड़ बहुत ना हो और बच्चों को सुरक्षित रखा जा सके।
जी।
तो ये सारी व्यवस्थाएं की गई थी। अभी तो जैसे जैसे स्कूल खुलेंगे तो स्कूल से फिर डिमांड और बढ़ेगा तो हम लोग स्कूल की संख्या में बढ़ोतरी करेंगे। तो ये अभी तक का हमारा प्लान यही है कि माता-पिता तक सारे संदेश पहुँचे और स्कूल जैसे खुल रहा है तो हम लोग सारे बच्चों को वैक्सीनेशन वैक्सीन देते हुए स्कूलों को शामिल स्कूलों में शामिल करना शुरू करने का प्रयास करेंगे।
जी, अगर वहाँ पे सावधानियों की बात करें तो किस तरीके की सावधानी बरतते हुए ये वैक्सीन लग रहे हैं, तो उन सावधानियों के बारे में बताइए, क्योंकि गार्जियंस बच्चों को लेकर थोड़ा सा ओवर प्रोटेक्टिव होते हैं, तो हम उन्हें अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से पूरी तरह से संतुष्ट करें ताकि वो अपने बच्चों को लेकर जाएं और वैक्सीन वैक्सीन लगवाएं।
बिल्कुल, अभी जैसे स्कूल अभी रांची ज़िला की बात करें, कुछ ज़िलों में तो सारे क्लास खुल गए हैं, लेकिन खास करके रांची ज़िला जहाँ पे कि अभी नाइन्थ और टेंथ के ही या उसके ऊपर के क्लास खुले हैं, तो स्कूल में संख्या स्पेस की कोई कमी नहीं है। हम लोग बहुत आराम से सोशल डिस्टेंसिंग की जो बात करते हैं या बाकी चीज़ों का कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए बहुत आराम से हम लोग ये काम कर सकते हैं। इसमें सिर्फ पेरेंट्स को आगे आना होगा कि वो, और कोई भी पेरेंट्स मेरे ख्याल से नहीं चाहते हैं कि उनके बच्चे बीमार पड़ें।
जी।
अगर ये संदेश उन तक पहुंच रहा है कि उनके बच्चों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है, तो मुझे लगता है कि सारे पेरेंट्स इसके लिए हामी ही भरेंगे, चूँकि वो खुद भी ले चुके हैं टीका।
हम्म।
जैसे मैंने कहा कि झारखंड में 95 परसेंट, नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास लोगों ने कम से कम एक डोज लिया है, तो लगभग सारे पेरेंट्स ऑलरेडी ले चुके हैं। और उस हिसाब से देखा जाए तो वो कोई भी पेरेंट्स को ये पता है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत कुछ भी ऐसा होता नहीं है इसमें। तो लेने के लिए बच्चों के लिए उनको मेरे तरफ से लगता है कि उनको कोई रोक या बाधा इसमें नहीं होगी। सिर्फ वो भीड़ में निकलना नहीं चाहते थे शायद मेरे ख्याल से, क्योंकि लॉकडाउन था तो वो निकलना नहीं चाहते थे, बच्चों को बाहर भीड़ में भेजना नहीं चाहते होंगे शायद, इसलिए थोड़ा सा कम रहा है। लेकिन अभी जैसे स्कूल चालू हो जाएगा तो हमको लगता है कि सभी बच्चों को हम लोग दे पाएंगे टीका।
जी बिल्कुल, बहुत सही कहा आपने कि गार्जियंस का भी होता है ना कि संतुष्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आपने 95% की बात की तो हम उस 5% को पकड़ेंगे, क्योंकि हम तो चाहते हैं कि पूरा 100% हम सिक्योर हो जाएं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, हम अपनी तरफ से वो भागीदारी निभाएं। तो उन 5% को लेकर हम चलें तो एक रीज़न तो चलिए समझ में आता है कि वो भीड़ में नहीं निकलना चाहते हैं, लेकिन हम अभी देख रहे हैं कि जिस तरीके की रियलिटीज़ हमारे सामने आ रही है, बहुत से मैं कहूँगी कि वायरल वीडियोज़ जो अभी ट्रेंड में है कि कुछ दिखाने आते हैं कि गाँव में जाइए, कस्बे में जाइए तो लोग किस तरीके से वैक्सीन से भाग रहे हैं। तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम गाँव, हर गांव में जाके, हर कस्बे में जाके लोगों को जागरूक कर सकें। तो मैं ये जानना चाहूँगी कि हमारे राज्य सरकार के तरफ से किस तरीके की मुहिम चलाई जा रही है ताकि वो लोग जो जिस तरीके का माहौल हम देख रहे हैं वो हम ना देखें।
अभी जैसे उपायुक्त महोदय के अध्यक्षता में हम लोगों ने बार बार बैठक करते हैं इस बारे में और हर एक प्रखंड से बीडीओ जुड़े रहते हैं या सीओ जुड़े रहते हैं या एमओआईसी जो प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी हर एक प्रखंड के हैं, ये लोग जुड़े रहते हैं। इसके अलावा शिक्षा विभाग के लोग या अन्य विभागों के लोग भी, आईसीडीएस के लोग भी जुड़े रहते हैं। इन सभी के साथ में ये जितना अभी तक का टीकाकरण हुआ है उसकी एनालिसिस की जाती है और कहीं कहीं पे जिस कारण से भी प्रॉब्लम है या कोई खास एरिया हो या कुछ हो, वहाँ पे बहुत सारे बीडीओ लोग खुद भी जाके वहाँ पे टीम के साथ में बैठक कर रहे हैं, पूरी टीम जाती है, वो बैठक कर रही है इस गांव वालों के साथ में, उनको समझा रही है और उसके बाद वहाँ पे टीकाकरण अगले दिन या उसके लगातार दो दिनों तक या तीन दिनों तक जैसी आवश्यकता है उसके हिसाब से किया जा रहा है। इसके वजह से हमारा अचीवमेंट जो है वो काफ़ी बढ़ा है। और सारे बीडीओ एमओआईसी की जो संयुक्त टीम है, ये सभी लोग संयुक्त रूप से काम कर रहे हैं और जो प्लानिंग हो रहा है वो प्लानिंग मिलजुल के कर रहे हैं ताकि सारे विभाग जैसे एल पी एस हो या पंचायत सेवक हैं, स्वास्थ्य सहिया है, सेविका है, ये सारे लोग मोबिलाइज कर रहे हैं बच्चों या बड़ों को, ताकि सभी लोगों का टीकाकरण किया जा सके, लोगों को इसके लाभ मिल सके।
जी, मैं एक बहुत ज़रूरी सवाल पूछना चाहूँगी। इसका आंसर हमें पता है, लेकिन फिर भी मैं ज़्यादा फोकस करते हुए चाहूँगी कि आप इसका जवाब दें, क्योंकि हमारे इस कार्यक्रम का उद्देश्य ही यही है कि हम जितनी से ज़्यादा जितनी ज़्यादा से ज़्यादा जागरूकता लोगों में फैला सकें। तो मैं चाहूँगी कि आप इस सवाल का जवाब दीजिए कि क्यों क्यों ज़रूरी है कि हर एक बच्चा वैक्सीन ले? मैं हम जानते हैं कि ये ज़रूरी है, क्यों मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि हमारे पास, हम जो इंसान हैं, हमारी ये फितरत है कि जब तक किसी चीज़ का भयानक इस रूप हम ना देख लेना तब तक हम अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं करते हैं, ये मैं कह सकती हूँ। तो अगर हम जो लोग, जो गार्जियन देख रहे हैं, मैं चाहूँगी कि वो ये जानें कि अगर एक भी बच्चा छूटा तो किस तरीके की स्थिति या किस तरीके का रूप हम देख सकते हैं, वो बताइए, ताकि वो गार्जियन हैं वो समझें और अपने बच्चे को तुरंत वैक्सीन सेंटर पे लेकर जाएँ।
बिल्कुल, हम एक ही बात, एक ही उदाहरण देकर समझाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जैसे पोलियो समाप्त किया हमें इतना दिन हो गया, 2011 में लास्ट पोलियो का केस मिला था, आज इतना साल हो गया पोलियो के नए केस नहीं मिले हैं, लेकिन चूँकि दुनिया में नहीं ख़त्म हुए हैं और हमारे अगल बगल के देश पाकिस्तान और अफगानिस्तान में अभी भी केसेस मिल रहे हैं, तो उसके बचने के लिए हम लोग अभी भी पोलियो का कार्यक्रम कराते हैं।
जी। हम्म।
जिस प्रकार से कि हमारे देश में समाप्त हो गया है, लेकिन फिर भी कराते हैं कि हमारा खतरा है कि कहीं पर है बचा हुआ, तो वहाँ से फिर वापस ऐसा ना कि लौट के आ जाए।
जी, जी, बिल्कुल। हम्म।
उसी तरह से जो भी हम अगर जानते हैं कि टीका क्या है, टीका ये है कि हम किसी खास बीमारी के लिए किसी के भी जिसको हम टीका देते हैं उनके शरीर में रोग से लड़ने की शक्ति उत्पन्न करते हैं। और ये जो एंटीजन एंटीबॉडी का जो मामला है, एंटीबॉडी जो तैयार होता है वो एक तरह से समझिए कि सेना है, और सेना को खास बीमारी को मारने के लिए बनाया गया है।
जी।
तो जैसे ही ये वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करेगा, जिन्होंने वैक्सीन लिया हुआ है उसके अंदर में एंटीबॉडी बन के तैयार होती है, और वो जब शरीर में रहती है तो जैसे ही वायरस अंदर शरीर में घुसता है उसको वो पहचान के मारने की कोशिश करती है। और जब एंटीबॉडी आपका तैयार है तो स्वाभाविक है कि वो उसको देख के ही बना है, वैक्सीन के साथ में उससे लड़ने के लिए बना है, तो वो उसको ज़्यादातर समय में मार देती है। बहुत कम समय में होता है कि जो नहीं मार सकता है वो उसकी बाकी इम्यूनिटी पर भी डिपेंड करता है या बाकी डिजीज़ या कोमोर्बिडिटी है उस पर भी इसका असर पड़ता है। तो ऐसी स्थिति में जैसे अभी हम लोगों ने देखा कि जो पॉजिटिव केसेस मिले थे उसमें से कुछ लोग वैक्सीन लिए हुए भी थे, तो ये कुछ ऐसे मामले होंगे।
जी।
लेकिन तब ये अच्छी बात ये है कि वैसे लोगों में हो भी रहा है तो वो हल्का सर्दी खांसी बुखार, जैसे हम लोग इस बार अभी गौर करेंगे अगर, तो हमारा अस्पताल में भर्ती होने की संख्या बहुत कम रही।
जी, बिल्कुल।
तो ये एक वैक्सीन का एक अच्छा प्रभाव देखा जा सकता है। तो ये लाभ इतना इस पे है, नुकसान तो कुछ है नहीं। तो लाभ जहाँ पे ज़्यादा है तो बिल्कुल लाभ लेना चाहिए। अगर आप बीमारी से बचने के लिए लाभ लेने की बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से इसको ज़रूर से ज़रूर सबको लेना चाहिए।
जी, ब- बिल्कुल स- ये जहाँ इस बात में सच्चाई है तो इसको लेकर लोग अब बोलते हैं ना कि जैसे आपने कहा कि अस्पतालों में मरीज़ों की संख्या इस बार घट रही है, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा मरीज़ हमें देखने को नहीं मिल रहे हैं जिन्हें अस्पताल में भर्ती जो हो रहे हैं। ये एक रीज़न भी है कि गार्जियन जो है वो सोच रहे हैं कि इस बार तो ये माइल्ड है ओमिक्रॉन, तो क्या ज़रूरी है वैक्सीन लेना, बच्चों को छोड़ देते हैं, देखते हैं एक साल देख लेते हैं। तो वैसे गार्जियंस को आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, मेरा तो कहना है कि बड़ों में चूँकि ये मामले ज़्यादा मिल रहे थे, लेकिन अब बच्चे अनवैक्सीनेटेड रहेंगे तो उनमें संक्रमण होने का खतरा ज़्यादा होगा।
बिल्कुल।
तो जैसे कि बड़ों में ये पिछला बार की अगर हम तुलना करें तो मृत्यु नहीं के बराबर हुई, संक्रमण ज़रूर हुआ लेकिन वो अस्पताल में भर्ती की संख्या कम हो गई। तो अगर बच्चों में चूँकि ये टीका नहीं पड़ा है तो उनमें ये बीमारी के गंभीर होने का चांस खतरा बना रहता है।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में आवश्यक है कि टीका अवश्य लें ताकि वो बच्चे ऐसी स्थिति में रहें कि वो गंभीर ना हो। अगर हो भी जाता बीमारी तो कोई गंभीर या सीरियस बात ना हो, हल्का फुल्का रह के रह जाए। और इसको कभी भी ना सोचे कि अभी ये बीमारी कम हो गया, क्योंकि हम आप बड़े जो हैं इन्होंने टीका लेके अपने आप को सुरक्षित कर लिया और बच्चों को टीका नहीं पड़ा उनको सुरक्षित करना, क्योंकि बच्चे हमारे आगे के भविष्य हैं।
हम्म।
अगर हम उनको सुरक्षित नहीं रखेंगे तो हमारा भविष्य भी उसी हिसाब से असर करेगा भविष्य पे।
जी, और इसमें बहुत से बच्चे वैसे भी हैं जिन्हें पहले से बीमारी भी है, जैसे कि अब तो डायबिटीज़ और बीपी बच्चों में भी बहुत आम होने लगा है, कम उम्र के बच्चे भी इन सब चीज़ों से अ, मतलब बचे नहीं हैं कहें तो। तो वैसे बच्चों के लिए भी कितना ज़रूरी है वैक्सीन लेना, ये हमारे गार्जियंस को समझ समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर मैं अपने राज्य के परिप्रेक्ष्य में बात करूँ तो हमारे राज्य का एक बहुत बड़ा संख्या जो है वो जनजातियों का है, तो वहाँ तक पहुँचना, उन लोगों को जागरूक कैसे कर रहे हैं आप इस इस वायरस के प्रति?
हमारे पास में एक सबसे अच्छी बात है कि हमारे हर आंगनबाड़ी, हर गांव में एक आंगनबाड़ी है और हर आंगनबाड़ी में सेविका हैं, सहायिका हैं। हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से प्रत्येक आंगनबाड़ी में, लगभग प्रत्येक आंगनबाड़ी में कुछ एक आध छूटे होंगे तो, नहीं तो सभी जगह पे सहिया हैं।
जी।
सहिया उसी गांव की होती है और सेविका भी उसी गांव की होती है। तो गांव स्तर पर जो गांव के लोग हैं उनके परिवार की तरह ही सहिया या सेविका हैं। हमारा जो सोर्स है या जे एस एल पी एस के सदस्य हैं वो भी उसी गांव के रहते हैं।
जी।
तो ये सभी लोग हैं, पंचायत सेवक हैं जो उसी एरिया में काम करते हैं। ये सभी लोग जब किसी से मिलते हैं, रोज़ जिन लोगों का उनसे भेंट मुलाकात अपने घर के मोहल्ले में होता है या गांव में होता है, तो उनके द्वारा हमें कोई भी चीज़ें पहुंचानी होती है तो हम उन तक पहुंचाते हैं। उनके साथ में आवश्यक हो तो बैठक करते हैं जहाँ पे दिक्कत हो। जैसे हम लोगों ने एक जिला प्रशासन के सहयोग से शांति समिति की बैठक के लोगों की थी, उसमें सभी लोगों को बुलाया था और मस्जिदों से हम लोगों ने बहुत ही अनाउंस करवाया था, क्योंकि मस्जिद से अनाउंस पहले नहीं हो पाया था।
जी।
तो जब उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि जहाँ जहाँ पे, बल्कि उस समय भी प्रस्ताव रखा गया था कि मस्जिद में आप अनाउंस कराएंगे, उसके अगल बगल में हम लोग टीका केंद्र रखेंगे ताकि वहाँ पे लोग ले सकें। तो कुछ ऐसे जहाँ पे कुछ कुछ मुस्लिम एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे कुछ कुछ अफवाहें थोड़ा सा तेज़ी से फैलती हैं, तो उनसे लड़ने में हमको बहुत मदद मिला था।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
लोग मुस्लिम के जितने भी लोग हैं, जो मौलवी हैं या अन्य लोग हैं, वो लोग बहुत आगे आए थे, बहुत उनका सहयोग बहुत अच्छा रहा और हम लोगों ने काफ़ी अच्छा वहाँ पे भी काम किया।
सहयोग रहा। बिल्कुल, समझदारी होनी बहुत ज़रूरी है, चाहे आप किसी भी धर्म या जाति से बिलोंग करते हो। जैसे कि आपने सैया के बारे में कहा, अगर उनके परिप्रेक्ष्य में उनके तरफ से हम जानने की कोशिश करें तो किस तरीके की परेशानियों का उन लोगों को सामना करना पड़ रहा है अभी तक? जैसे कि बहुत से लोग उन्हें भी मिलने मिल रहे होंगे जो नहीं लगवाना चाहते होंगे, या बहुत तरह की परेशानी होंगी। मैं चाहती हूँ कि उन कुछ परेशानियों के बारे में आप बात करें ताकि जो हमारे दर्शक देख रहे हैं वो समझ सके कि वाकई में ये क्या चीज़ है और कितनी गलतफहमी वो पाल कर बैठे हुए हैं।
जैसे हम लोग एक एरिया गए थे, बहुत इंटीरियर का इलाका था तमाड़ का, तो विज़िट पे गए थे, तो वहाँ पे जब हम लोगों ने बच्चों को रोक के पूछना शुरू किया तो चूँकि वहाँ के जो भाषा है वो अलग है, तमाड़ का भाषा, वहाँ पे मुंडारी बोला जाता है या कुछ पंच परगनिया वाला जो भाषा है वो बोला जाता है।
जी। जी।
जब हम लोग हिंदी पे वहाँ बात कर रहे थे, पूछ रहे थे बच्चों को बुला के, तो बच्चे हमें ऐसे देखते थे जैसे हम लोग कहीं दूसरे जगह से आए हैं, मतलब देख के वो पीछे हटते थे। तो फिर वहाँ के जो लोकल लोगों ने बोला कि सर यहाँ पे इन लोग से बात करेंगे तो हिंदी बोलेंगे ना, तो ये लोग आपसे बात नहीं करेंगे।
हम्म। अच्छा।
तो मतलब उनको लगता है कि कोई बाहर का कोई आके कुछ ही कर रहा है। तो फिर हम लोगों ने वहीं पे तत्काल वहाँ पे बोला कि भाई ठीक है, जो यहाँ के भाषा बोलते हैं उन लोग को एक एक बुलाइए और उन लोग से बात कराइए।
हम्म, हम्म।
फिर उन लोग से बात किया तो फिर पता चला कि नहीं, ऐसा कोई है नहीं। अब उस समय में उनके पास कार्ड नहीं था या कुछ नहीं था, तो फिर वो लोग लेने के लिए तैयार हुए। तो मेरा कहना है कि अगर हम उन तक उनके हिसाब से पहुँचे अगर, तो हम बहुत आराम से उनको समझा सकते हैं।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
क्योंकि हम उनके लेवल पे जाके अगर नहीं समझाएंगे ना तो फिर वो समझ नहीं पाएंगे।
बिल्कुल।
हम सोच रहे हैं कि हम अच्छी तरह से जो सामान्य हिंदी की बात कर रहे हैं जो सबको समझ में आता है, लेकिन कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ पर कि आपको वहाँ के लोकल लैंग्वेज को चुनना पड़ेगा या फिर उसके हिसाब से वहाँ पे बोलने वाले लोगों को आगे लाना पड़ेगा। जो वो लोग समझाएंगे तब फिर जाके उस पर हम लोग ये कर सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत सही कहा आपने कि कभी-कभी क्या होता है, लोगों को समझाने के लिए हमें उनके तरीके अपनाने पड़ते हैं और ये बहुत अच्छा तरीका भी है, जिस जो आपका अप्रोच रहा वो वाकई काबिल तारीफ़ है। अगर जैसे कि कुछ और इन्हीं से मैं निकालने की कोशिश करूँ, क्योंकि हमारे इस कार्यक्रम का उद्देश्य यही है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा जागरूकता हम अपनी ओर से फैला सकें। तो अगर मैं जानना चाहूँ कि उन लोगों को, उन लोगों को और जैसे कि होता है ना कि एक वैक्सीन लेने के बाद, एक डोज़ लेने के बाद मैंने देखा है कि वो लोग दूसरा डोज़ नहीं लेना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि अच्छा ठीक है, हमने तो एक डोज़ ले लिया, एंटीबॉडीज़ बन गई, चलो अब हम दूसरा डोज़ नहीं लेंगे। ये ऐसे केसेस बहुत देखने को मिल रहे हैं। तो क्या कहेंगे आप, किस तरीके से इस तरह के सिचुएशंस को आप डील कर रहे हैं?
नहीं, ऐसे मामले बहुत कम हैं जहाँ पर कि पहला डोज लेने के बाद हम लोगों को उसमें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। हाँ, कुछ लोग ऐसे ज़रूर हैं जो कि काम में अगर लगे हुए होंगे, उनको अगर सूचना मोबाइल पे मैसेज नहीं देख पाए या कुछ नहीं कर पाए, तो ये ज़रूर है कि हमें उन तक पहुँचना है।
जी।
इसके लिए हम लोगों ने ये काम किया है कि अभी जितने घर घर सर्वे वाला जो काम हो रहा था, वो हर एक घर में हमारी सहियाएँ हैं या सेविका हैं, ये हर एक घर घर जाके लोगों को चेक कर रही थी कि कितने लोगों ने वैक्सीन लिया या नहीं लिया, उनकी सूची वो बनाते रहे थे और इलेक्टोरल रोल को भी साथ में रखे हुए थे।
जी।
तो इस तरह से काम मतलब एक एक लोगों तक पहुंचने का काम हो रहा है और उसके तहत में जितने भी गांव के हिसाब से जितने लोग बचे हुए हैं उसके हिसाब से ब्लॉक स्तर पर प्लानिंग की जा रही है और हर एक लोगों तक उस तरह से पहुंचने के प्रयास किया जा रहा है अभी फ़िलहाल।
जी, जैसे कि अभी तो 15 से 17 साल के उम्र के बच्चों को लग रहा है, तो अगर हम जैसे आपने कहा कि 95% तक लोगों को पहला टीका लग गया है, तो इस आंकड़े को देखते हुए क्या कहेंगे कि इससे कम उम्र के जो बच्चे हैं उनको कब से लगना शुरू होगा?
ये पॉलिसी मैटर है, इसमें सरकार के द्वारा जैसे जितने रिपोर्ट्स आते हैं रिसर्च के, उसके अनुसार वो लोग अलाउ करते हैं कि कितने कितने उम्र तक के बच्चों को ये दिया जाए। जैसे जितने रिपोर्ट्स अभी आए हैं उसके हिसाब से पंद्रह से सत्रह साल तक का जो उम्र चुना गया है उनके अभी दिया जा रहा है। और इसमें जैसे ही आगे सरकार की और भी निर्देश मिलेंगे, पॉलिसी बनेगी कि हाँ ये सेफ़ है बच्चों के लिए इतना, तो शायद अभी आगे बात हो रही है, लेकिन जब तक वो ऑफिशियली हमारे तक में पहुंचती नहीं है तब तक कुछ भी कहना इसके लिए ठीक नहीं होगा। लेकिन जैसे ही सरकार का निर्देश होगा कि जितने उम्र तक के और कम किया जाए, जैसे हम लोग शुरू से भी देखें तो शुरू में हम लोगों ने सिक्सटी प्लस के लोगों को शुरू किया, फिर फोर्टी फाइव किया, फिर एटीन तक किया, फिर अभी फिफ्टीन तक किया।
जी। जी, जी।
तो ये जैसे जैसे रिपोर्ट्स आती हैं रिसर्च की, उसके हिसाब से ये काम सरकार पॉलिसी बनाती है कि कैसे टीका देना है, उसके हिसाब से हम लोग टीका देते हैं। जैसे अभी बात करें बच्चों की, बच्चों को सिर्फ कोवैक्सीन देने की बात अभी हुई है। कोविशील्ड जबकि बड़ों के लिए भी कोविशील्ड भी उपलब्ध है और कोवैक्सीन भी उपलब्ध है, लेकिन बच्चों के लिए ये पाया गया है कि अभी कोवैक्सीन ज़्यादा या कोविशील्ड का रिपोर्ट नहीं आया होगा शायद, इसलिए सर वो शुरू नहीं हुआ होगा। तो ये सरकार की पॉलिसी है, जैसे जैसे रिपोर्ट आएंगी तो हम लोग उस तरह से उसको शुरू कर पाएंगे। फिर
जी, जैसे कि अभी तो ग्राउंड पे आप काम कर रहे होंगे तो रियलिटी आपके सामने ज़्यादा सही से है। तो अगर हम पूछें कि किस-किस तरह के सवाल आपके सामने आते हैं, गार्जियंस के हो या किसी और इंसान के हो, किन-किन सवालों का सामना करते हुए आप इस मुहिम को जन-जन तक पहुंचा रहे हैं?
सबसे पहला सवाल होता है इसको बच्चा को दिलाने के बाद कुछ तो नहीं होगा, या बड़ों के लिए भी होता है जो लोग अभी तक नहीं लिए हैं उनको लगता है कि अगर हमें कुछ दिक्कत होंगी।
जी। जी।
लेकिन अभी तक हम लोग जितना लगभग बत्तीस तैंतीस लाख लोगों को हम लोगों ने डोज दे, बत्तीस तैंतीस लाख डोज हम लोगों ने दिया है टोटल डोज मिला के।
जी। जी।
और अभी तक ऐसा कोई ख़ास हम लोगों को ऐसा नहीं मिला जिसके लिए कि हम लोग बोल सके कि कोई ख़ास चिंता की बात है। ऐसा रिएक्शंस कुछ छोटे मोटे होते हैं जिनको के, तो वो किसी भी चीज़ से हो सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। जब खाने की चीज़ों से रिएक्शन हो सकते हैं तो, लेकिन ऐसा कोई भी रिएक्शन ऐसा नहीं हुआ जिसके लिए कि हम लोग चिंता करें कि नहीं वैक्सीन नहीं लें।
जी, जी, बिल्कुल।
ये वैक्सीन बहुत सुरक्षित है, जिस तरह से अभी तक है बहुत ही सुरक्षित है, और उम्मीद करते हैं कि सभी लोग जो भी कार्यक्रम को देख रहे होंगे वो लोग वैक्सीन लेने के लिए आगे ज़रूर आएंगे।
जी, बिल्कुल। आप मुझे याद है एक बार आपने बताई बताया था कि जागरूकता फैलाने का एक माध्यम आपके सिस्टम की ओर से दीवार लेखनी का भी है।
हम्म।
मैं चाहूँगी मैं ये बताना भी चाहूँगी कि अभी मैं जैसे अपने सफ़र को सफ़र की शुरुआत की मैंने मैंने देखा एक जगह कोरोना के लिए लगा हुआ है वो पेंटिंग, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये आपके सिस्टम के द्वारा जो किया जा रहा है, लोगों में जागरूकता फैलाया जा रहा है, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि कभी-कभी ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान सोशल मीडिया को देखता हो, सोशल मीडिया पर हो। तो मैं चाहूँगी कि क्योंकि समय भी हो चुका है, तो एक संदेश जो आप हमारे दर्शक को इस कार्यक्रम के माध्यम से देना चाहें।
मेरा तो यही मानना है कि जितने भी लोग हमारे राज्य में हैं, हमारे ज़िले में हैं, जो भी लायक हैं वैक्सीन लेने के लिए, वो वैक्सीन आवश्यक रूप से लें और ऐसा ना समझे कि वैक्सीन ले लिए हैं तो उन्होंने पूरी लड़ाई लड़ ली है।
जी।
वो कोविड प्रोटोकॉल का पालन भी साथ साथ में करते रहें जब तक ये बीमारी हम पूरी तरह समाप्त नहीं कर देते हैं।
जी बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया शशि भूषण जी आपका हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए, लोगों तक जागरूकता फैलाने के लिए। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे भी दीजिए इजाज़त। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।